एक बार फिर आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा पाँच फरवरी को जो एयरफोर्स का मेडिकल चल रहा है उसके बारे में, उसका रिव्यू कि कैसा मेडिकल हो रहा है, कौन से पॉइंट बन रहे हैं और कैसा कैसा चल रहा है, कौन कौन से सेंटर का, राजस्थान के जैसलमेर का, एक असम के तेज़पुर और तीसरा है गाज़ियाबाद का। ठीक है, तो इन तीनों सेंटर का मैं फुल रिव्यू करने वाला हूँ कि किन किन बच्चों को कैसे कैसे पॉइंट मिले और क्या सब था। तो सबसे पहले मैं बता दूं, ये मैंने जैसे पहली वीडियो बनाई थी अजीत सिंह चौधा, जो अपने पहले दिन जिनका मेडिकल हुआ था, इन्हीं के एक दोस्त थे आज, वो भी मेडिकल देने गए थे राजस्थान जैसलमेर में। तो उन्होंने बताया उसको क्या ग्रीन कार्ड मिला है। ठीक है, तो मैंने उसको बोला ग्रीन कार्ड की फ़ोटो के लिए, लेकिन ही इज़ लाइक कि एयरफोर्स वालों ने मना किया है डॉक्यूमेंट वगैरह के लिए, लेकिन कोई नहीं, उस भाई ने अपनी ऑडियो भेज दिया है कि कैसा क्या हुआ वहाँ पे। तो एक बार आप ये ऑडियो सुन लीजिए, उसके बाद मैं आगे आपको बताता हूँ।
आज का दिन तो बस जैसे मेडिकल में लगभग 22 जनों को ग्रीन कार्ड मिला और लगभग बाकी 23 जनों को वो रेड कार्ड मिला। टोटल 45 के 45 प्रेजेंट थे। और फिर सुबह तो जैसे ही पहुँचे उन्होंने खाली बोतल दे दी तीन, जिनमें ब्लड टेस्ट के लिए थी। और फिर थोड़े ही देर बाद में ब्लड टेस्ट ब्लड टेस्ट हो गया क्योंकि बच्चे भूखे थे। तो ब्लड टेस्ट के बाद में वो ब्लड टेस्ट डिपॉजिट कर लिया उन्होंने। उसके बाद में नियर विजन का टेस्ट हो गया थोड़ा सा, उसमें कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट था और नियर विजन से आंखें सही हैं वो देख रहे थे। उसके बाद में थोड़ी देर बाद में एक्सरे के लिए ग्रुप बना बना के भेजे जा रहे थे और ईसीजी भी वहीं चेक हो गई जहाँ बीच बीच में ले जाके जेनाइटल्स और खास हुआ नहीं। फिर सबके जैसे एक रजिस्टर था उसमें पॉइंट बना लिए थे सबके अलग अलग कि भाई इसके ये ये दिक्कत है सबके नाम के आगे। और लास्ट फाइनल रिजल्ट सुनाने से पहले सबको एक साथ तो बुलाया गया। फिर एक एक करके एक बंदे को बुला रहे थे और उसको वापस चेक कर रहे थे, रीचेक कर रहे थे। जो पॉइंट टूट रहा था वो तोड़ दे रहे थे ज़्यादातर। तो आईज में और ज़्यादा पॉइंट दिए हैं और तो ज़्यादा कुछ नहीं था, बस यही।
तो जैसे मैंने बताया राजस्थान वाला जो हो रहा है या फिर और जो भी है, हर जगह मेन जो फोकस हो रहा है इस बार किस पे, आई पे। ठीक है, आई आई के साथ ईयर, नोज़ और जो लोकोमोटरी मोशन होता है उसका, लोकोमोटरी मोशन में जो तुमसे एक्सरसाइज वगैरह करवा रहे हैं उन सब चीज़ों के रिगार्डिंग पॉइंट थोड़े ज़्यादा बन रहे हैं। ठीक है, तो ये तो था कहाँ का रिव्यू, जैसलमेर का। जैसलमेर में कितने बाईस से तेईस बच्चों को ग्रीन कार्ड मिल गया। इसके अलावा अब अगला है गाज़ियाबाद। गाज़ियाबाद का सीन ऐसा है कि वहाँ पे 45 बच्चों की रिपोर्टिंग थी, तीन बच्चे एब्सेंट थे और तीन बच्चों के अलावा वहाँ पे सत्रह बच्चे ऐसे थे जिनको रेड कार्ड मिला है, पच्चीस बच्चे ऐसे हैं जिनको ग्रीन कार्ड मिल गया है। ठीक है, तो ये तो है गाज़ियाबाद का। और गाज़ियाबाद में भी सेम चीज़ है, पॉइंट वही आँख का, नाक के, इन्हीं के बन रहे मेन, बाकी नॉर्मल हो रहा है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। ठीक है, इसके अलावा जो तेज़पुर जो है, तेज़पुर की बात मैं आपको बता दूं, तेज़पुर में 45 जो कैंडिडेट बुलाए थे उन्होंने, 45 कैंडिडेट, उनमें से तेरह ही ऐसे हैं जिनको ग्रीन कार्ड मिला था, बाकी जो तीस थे उनको रेड कार्ड मिल गया है और दो बच्चे थे वो वहाँ पे एबसेंट थे। तो ये है तेज़पुर का रिव्यू। और बेसिकली अगर आप मेडिकल के लिए जा रहे हैं तो जो नॉर्मल जो चीज़ें हैं जैसे आपकी आई, नोज़ और ईयर, इनको चेक करवा के जाएं और इनका प्रिस्क्रिप्शन ज़रूर लेके जाएं आँखों का, और आपको स्किन के रिगार्डिंग कोई डिजीज़ है तो उसका प्रिस्क्रिप्शन ज़रूर लेके जाएं, ठीक है। और इसी तरीके की अच्छी वीडियोज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई डाउट हो तो आप मेरे को मेरे Instagram at the rate A Y U S H S A I N I nine nine पे मैसेज करके पूछ सकते हैं, ठीक है। कमेंट में एकदम से सारी चीज़ें एक्सप्लेन की नहीं जा सकती, इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि instagram पे मैसेज करें ताकि वहाँ पे आपको मैं पर्सनली अच्छे से सब कुछ बता दूँ, कोई दिक्कत हुई तो, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।